तो अगर आप भी यश्यस्वी जैसवाल को खतरनाक टेस्ट बल्लेबास मानते हैं तो वीटियो को लाइक जरूर कीजिए का दोस्तो बांगलदीश के खिलाब पहले टेस्ट के पहले दिन यानि कि यश्यस्वी जैसवाल ने तूफानी बल्लेबासी कर उड़ाये के इंदबासों के पर खचे तो इस्मृति मधाना भी हो गई यश्यस्वी जैसवाल की मुरीद क्या दिया कुछ ऐसा जिसे सुनकर आप भी रह जाएंगे हैरान जी हां दोस्तों भारत और बांगलादिश के बीच खेले गए पहले टेस्ट मैच के पहले दिन यश्यस्वी जैसवाल ने शांदर प्रदर्शन कर सभी को हैरान किया जिसको देख स्मृति मधाना का बयान सामने आया है इस बीच इसमृति मधाना ने यश्यस्वी जैसवाल को लेकर एक ऐसा बयान चारी किया है जिसको सुनकर आप भी तंग रह जाएंगे तो आकिरकार स्मृति मादाना ने यशास्वी जैसवाल को लेकर क्या कुछ कहा है ये तो आपको बताएंगे ही तो जानने के लिए वीडियो को पूरा एंट तक जरूर देखेगा लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है यशास्वी जैसवाल और रोहिट शर्मा में से कौन सबसे महान बलेबास है अपनी राय हमें नीचे दियेगा कमेंट बॉक्स में जरूर दीजेगा दोस्तो जैसा कि आप सभी को पता है भारत और बांगलादेश के बीच दो मैचों की टेस्स सीरीज खेली जा रही है जिसका पहला टेस्मेंट चिन्ने की मैदान पर खेला जा रहा है इस मैच में भारती टीम ने टॉस हार कर पहले बलेबासी करते हुए खराब शुरुबात की जहां पर भारती टीम के 34 रन के स्कोर पर रोहिट शर्मा छे शुबमन गिल शून ने और बिराट कॉली छे रन बनाकर पवेलियन को लोट गए लेकिन इसके बाद में यशस्वी जैस्वाल और रिशब पंत ने मिलकर अर्दुशत की साजिदारी की लेकिन रिशब पंत भी 49 रन बनाकर पवेलियन को लोट गए तो दूसरी तरफ से यशस्वी जैस्वाल ने बहतरीन बल्लेबासी करते हुए पिच्ची आन वीकेंद पर 35 ओवर में अपना अर्दुश्य तक पुरा किया और उसके बाद भी तूफानी बल्लेबाजी जारी रखी जिसको देखकर हर कोई उनकी तारीफ कर रहा है इस बीच यशस्वी जैस्वाल के शांदार प्रदर्शन को देखकर मदाना ने दिल जीत लेने वाला बड़ा बयान जारी कर दिया है जिसमें इसमृ भावित किया है बलकि अपनी शांदार बल्लेबाजी से सभी को ये भी बता दिया है कि सीनियर खिलाडियों के मौझूदगी में भी यवा खिलाडी बहतर प्रदर्शन करता हुआ दिखाए दे सकता है इस मैच के अंदर आज यशस्वी जैस्वाल की तरफ से शांदार सभी को इस पश्ट संदेश दे दिया गया है कि इस प्रकार से आप अपने खेल को और भी यहादा बहतर तरीके से खेल सकते हैं और बिना किसी गलती के बड़ी पारी खेलते हुए सभी का दिल जीत सकते हैं आज उन्होंने जिस प्रकार से भैतरीन बल्लेबासी की है उसे देखकर मुझे लग रहा है कि ये खिलाडी आने वाले समय में भारत का सबसे खतरनाग बल्लेबास बन जाएगा क्योंकि उनके पास में बड़ी काबिलियत है। हम कर सकते हैं इसके लावा उन्होंने अंत में बयान देते हुए कहा कि ये खिलाडी के पास तरह की काबिलियत मौझूद है और ये खिलाडी किस तरीके से भैतर प्रदर्शन करते हुए आने वाले समय में भारते टीम को मस्बूत इस्तिति में लाने का कारिक कर सकता है जो आन